दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ा होगा कि नहीं मानी बैंक की बात तो इकतीस दिसंबर से बंद हो जाएंगे एटीएम कार्ड। तो जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल सही बात है दोस्तों। इकतीस दिसंबर के बाद आपके एटीएम कार्ड जो मैग्नेटिक स्ट्राइप वाला है वो बंद हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों ये ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में सभी बैंकों को एक नोटिस जारी किया है कि मैग्नेटिक स्ट्राइप वाला जो एटीएम कार्ड जिन लोगों के पास है वो सेफ नहीं है और वो इकतीस दिसंबर के बाद बंद हो जाएगा। तो मैग्नेटिक स्ट्राइप वाला card कुछ इस तरह से दिखता है दोस्तों, मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे काली पट्टी है, यहाँ पे एरो का साइन लगा दिया हूँ। तो यही है मैग्नेटिक स्ट्राइप वाला card. इसमें एक कोडिंग डाला हुआ है दोस्तों, कोडिंग डाला हुआ था, उसी से हमारा एटीएम में ये card डालने पे पैसा निकलता है। इसलिए सभी बैंक क्या कर रहे हैं, सभी बैंक अपने एटीएम कार्ड होल्डर के जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर लगातार मैसेज कर रहे हैं कि आप अपना मैग्नेटिक स्ट्राइप वाला card बदल कर ई एम वी चिप वाला एटीएम कार्ड ले लीजिए। आप बदल ले बदल सकते हैं दोस्तों, ये फ्री में बैंक में जाके अपने होम ब्रांच में जाके बदल सकते हैं दोस्तों। मैं दिखा देता हूँ, वो भी card इस तरह से दिखता है, ई एम वी चिप वाला जो मोबाइल का जो सिम होता है उसी तरह से दिखता है। ई एम वी क्या होता है दोस्तों, यूरोप master card and visa होता है दोस्तों। ये सभी जगह अवेलेबल होता है ये card दोस्तों, ये सभी जगह काम करता है और ये सेफ होता है दोस्तों। तो यहाँ पे देख सक देख लिए अब इस तरह से होता है। ये फ्यूचर के लिए भी सेफ रहेगा दोस्तों, इसलिए बैंक ने ये नोटिस जारी किया है। और इसमें आप इकतीस दिसंबर के बाद बैंकों में बहुत भीड़ होने वाली है दोस्तों, क्योंकि लोग लास्ट डेट आने के बाद ही समझ में आता है कि ये सही में ज़रूरी है। इसलिए अगर आप बदलना चाहते हैं तो अभी तुरंत बदल लीजिए दोस्तों, आज ही या कल परसों में जाके बदल लीजिए, क्योंकि इकतीस दिसंबर के बाद बहुत भीड़ होने वाला। अगर आपका इमरजेंसी होगा एटीएम कार्ड से पैसा निकालना तो पहले card तो रहेगा तभी तो निकाल पाएंगे दोस्तों। और ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों, कोई मनी पे नहीं करना होगा। और दोस्तों आप अपने सी टी एस चेक को भी बदल लीजिए दोस्तों, ये भी नोटिस दिया गया। आप अपने चेक बुक को भी बदल लीजिए, एटीएम कार्ड, क्रेडिट कार्ड सब कुछ बदल लीजिए दोस्तों, नया card मिल जाएगा आपको। तो आज के वीडियो में ऐसे इतना ही दोस्तों। और इस प्रकार के REGULAR वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए, इससे टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा दोस्तों।
तो दोस्तों हंसते रहिए और हंसाते रहिए और डेली हमारा वीडियो सुबह छः से लेकर नौ बजे के बीच पाते रहिए। तो जय हिंद।